हेलो दोस्तों, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel free education पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पिछले 6 माह के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो लेक्चर में मैंने जितने भी क्वेश्चन को इंक्लूड किया है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और अच्छे लेवल के हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हमारे साथ लास्ट तक बने रहिए ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो। और लास्ट में आप सभी के लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन रखा गया है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और यहाँ पर पहला हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए चुनाव आयुक्त यानी कि इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? तो देश के नए चुनाव आयुक्त जो हैं ये बने हैं Arun Goyal. Option C is the correct answer. अब भारतीय निर्वाचन आयोग, इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय निर्वाचन आयोग जो है, इसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। इसीलिए दोस्तों प्रत्येक वर्ष हम 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में है। और स्टैटिक जीके से एक क्वेश्चन बनता है कि देश के प्रथम चुनाव आयुक्त कौन थे, तो आपको याद रखना है ये सुकुमार सेन थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा पावर सोलर सिस्टम ने पानी पर भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना कहाँ पर शुरू की है? तो दोस्तों आपको याद रखना है भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर परियोजना किसके द्वारा शुरू की गई? तो टाटा पावर सोलर सिस्टम के द्वारा इसको शुरू किया गया। कहाँ पर शुरू किया गया है? तो केरल के कायमकुलम में इसको शुरू किया गया है। Option B is the correct answer. Next question है, अक्टूबर 2022 में नए लेखा महानियंत्रक के रूप में किसने कार्यभार संभाला? तो दोस्तों आपको याद रखना है अक्टूबर 2022 में देश की नई लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए जो है ये बन गई है Bharti Das. Option C is the correct answer. ये कौन सी नंबर की सीजीए बनी है? तो ये 27वें नंबर की सीजीए बनी है। और इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने सोनाली सिंह का स्थान लिया है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं और यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, FIH महिला हॉकी विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों FIH महिला हॉकी विश्व कप 2022 का जो खिताब है ये जीता है नीदरलैंड ने। Option A is the correct answer. इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो नीदरलैंड और स्पेन में इसका आयोजन किया गया। और इसका खिताब किसने जीता है? तो नीदरलैंड ने इसका खिताब जीत लिया। कौन सा संस्करण था इस वर्ष 2022 में? तो इस प्रतियोगिता का ये 15वां संस्करण था। इसी प्रकार से अगर आप करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की अपडेटेड ई बुक जो है ये लॉन्च हो चुकी है। और दोस्तों जो पहली वाली ई बुक दिख रही है इसमें आपके लिए वार्षिक करंट अफेयर यानी कि जनवरी 2022 से नवंबर 2022 तक का करंट अफेयर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। इसी में अगर आप टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहें तो 55 plus topic wise current affairs provide किए जा रहे हैं। और साथ में ही दोस्तों आपके लिए 1800 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू जो है ये विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में एक ही ई बुक में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। मतलब टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यू जो है ये आपको 4000 से ज़्यादा एमसीक्यू एक ही ई बुक में प्रोवाइड किया जा रहा है। इसी के साथ में जैसे कि आप देख सकते हैं अभी जो एग्जाम हो रहे हैं उनमें पिछले एक साल से ज़्यादा का करंट अफेयर आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो आप हमारी द्विवार्षिकांक करंट अफेयर्स की जो ई बुक है इसको बाय कर सकते हैं। इसमें आपके लिए जनवरी 2021 से नवंबर 2022 तक का करंट अफेयर, साथ में ही 60 plus topic wise current affair जो है ये प्रोवाइड किए जा रहे हैं और 1800 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू जो है ये इस ई बुक में भी आपके लिए प्रोवाइड किए जा रहे हैं। दोनों ई बुक की जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको ई बुक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी होती है तो वहीं पर आपके लिए एक WhatsApp number provide किया गया है जिस पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2022 में टेनिस चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों यूएस ओपन 2022 टेनिस चैंपियनशिप जो है इसमें पुरुष एकल का खिताब जो है ये जीता है कार्लोस अल्कारेज ने। Option D is the correct answer. और ये इस चैंपियनशिप को जीतने वाले सबसे युवा खिलाड़ी भी बन गए हैं। अब टेनिस ग्रैंड स्लैम जो है ये चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो ऑस्ट्रेलियाई open, French open, Wimbledon open और यूएस ओपन। इन सभी में आपको कंफ्यूजन ना हो और आप प्रॉपर नोट्स अगर बना रहे हैं तो इस तरीके से यहाँ पर आप नोट्स बना सकते हैं। इसीलिए मैंने ये जो डेटा है ये आपके लिए एक ही जगह पर प्रोवाइड किया है। तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन में बात करेंगे, पुरुष एकल का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। महिला एकल का खिताब जो है ये एशले बार्टी ने जीता है। फ्रेंच ओपन का खिताब जो है पुरुष एकल में ये राफेल नडाल ने और ईगा स्विस्टेक ने महिला एकल का खिताब जीता। इसी प्रकार हम बात करें विंबलडन ओपन की तो नोवाक जोकोविच हैं, इन्होंने पुरुष एकल का और एलिना रिबाकिना ने महिला एकल का खिताब जीता है। और यूएस ओपन में कार्लोस अल्कारेज जो है इन्होंने पुरुष एकल का खिताब जीता और ईगा स्विस्टेक जो है ये पोलैंड से बिलोंग करती हैं और इन्होंने महिला एकल का खिताब जीता है। इनमें आपके लिए कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है और यहाँ से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही जाता है तो इनको आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के 50वें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के 50वें मुख्य न्यायाधीश जो हैं ये बन गए हैं DY Chandrachud. Option D is the correct answer. इससे पहले 49वें मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? तो ये उदय उमेश ललित बने थे। और इससे पहले 48वें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये NV Ramana थे। और 50वें कौन बन गए हैं? तो DY Chandrachud बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटो शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों नाटो शिखर सम्मेलन 2022 का जो आयोजन है ये स्पेन की राजधानी मैड्रिड में किया गया। Option C is the correct answer. अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो नाटो शिखर सम्मेलन 2022 में हुआ है, ये इसकी 32वीं बैठक थी, यानी कि 32वां संस्करण एडिशन था। कहाँ पर आयोजन हुआ? तो स्पेन के मैड्रिड में इसका आयोजन किया गया। और बात करें इससे प्रीवियस वर्जन की, प्रीवियस एडिशन की सॉरी, तो प्रीवियस एडिशन जो है ये 2021 में बेल्जियम ब्रुसेल्स में हुआ था। आने वाला संस्करण जो है ये विल्नियस लिथुआनिया में आयोजित किया जाएगा वर्ष 2023 में। अब बात हुई है दोस्तों यहाँ पर नाटो की, तो नाटो का फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation. Exam में ये पूछा जाता है, हिंदी में इसको उत्तरी एटलांटिक संधि संगठन कहा जाता है।
इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 4 अप्रैल 1949 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? तो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। और दोस्तों वर्तमान में महासचिव कौन है? तो जेम्स स्टोल्टेनबर्ग जो है ये नाटो के वर्तमान में महासचिव है। क्वेश्चन, भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो दोस्तों देश के नए उपराष्ट्रपति जो हैं ये बने हैं Jagdeep Dhankhar. Option B is the correct answer. Jagdeep Dhankhar कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये राजस्थान राज्य से बिलोंग करते हैं, ये भी आपको याद रखना है। ये इससे पहले पश्चिम बंगाल के गवर्नर थे और जगदीप धनखड़ जो है ये देश के 14वें नंबर के उपराष्ट्रपति बने हैं। इनका क्रम भी आपको याद रखना है। इससे पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो एम वेंकैया नायडू जो है ये देश के 13वें नंबर के उपराष्ट्रपति थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वर्ल्ड टूरिज्म डे ये प्रत्येक वर्ष 27 सितंबर को मनाया जाता है। Option C is the correct answer. 2022 में इस दिवस की थीम क्या रही है? तो रीथिंकिंग टूरिज्म यानी कि पर्यटन पर पुनर्विचार, ये 2022 में इस दिवस की थीम रही है। थीम भी आपको याद रखनी है, क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैन्य अभियान के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो दोस्तों सैन्य अभियान के नए महानिदेशक जो है ये बने हैं Manoj Kumar Katiyar. Option A is the correct answer. Next हमारा क्वेश्चन है, देश के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? तो दोस्तों देश के नए सीडीएस बन गए हैं अनिल चौहान। कौन से क्रम के ये सीडीएस बने हैं? तो ये दूसरे नंबर के सीडीएस बने हैं। पहले नंबर के सीडीएस कौन थे? तो आपको याद रखना है ये विपिन रावत थे, जिनका हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में निधन हुआ। इसके बाद ये जो पद है सीडीएस का ये कुछ समय तक खाली रहा और अब देश के दूसरे सीडीएस जो हैं ये अनिल चौहान बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैन्य अभ्यास पर्वत प्रहार किस केंद्र शासित प्रदेश में हुआ जिसकी समीक्षा सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे ने की? तो सेना अध्यक्ष कौन है? मनोज पांडे हैं और इन्होंने समीक्षा की है पर्वत प्रहार सैन्य अभ्यास की। ये किस केंद्र शासित प्रदेश में हुआ है? तो इसका जो आयोजन है ये लद्दाख में हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे और नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, वन्य जीवों को दुर्व्यवहार से बचाने के लिए कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों दुनिया का पहला देश जिसने जानवरों के लिए, वन्य जीवों के लिए अधिकार दिया, कानूनी अधिकार, ये बना है Ecuador. Option B is the correct answer. Next question, Bharat के 76वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो दोस्तों भारत के 76वें ग्रैंड मास्टर जो हैं ये बने हैं Pranav Anand. Option C is the correct answer. इससे पहले 75वें ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो ये वी प्रणव बने थे और प्रणव आनंद 76वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। दोनों में आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री जो हैं ये बने हैं Shehbaz Sharif. Option C is the correct answer. इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने इमरान खान का स्थान लिया है।
और ये कौन से नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं पाकिस्तान के? तो ये 23वें क्रम के प्रधानमंत्री हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में भारत ने कितने मेडल जीते हैं? तो दोस्तों विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में अपने देश भारत ने कुल 2 मेडल जीते हैं। Option A is the correct answer. ये 2 मेडल किस किस ने जीते हैं इसको हम जान लेंगे और वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहां पर किया इसकी डिटेल को भी हम देखेंगे। तो इस प्रतियोगिता का जो आयोजन है ये 10 से लेकर 18 सितंबर के मध्य में सर्बिया के बेलग्रेड में किया गया और इस चैंपियनशिप ने अपने देश भारत ने सिर्फ 2 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। किस किस ने जीते हैं? तो बजरंग पूनिया जो है इन्होंने मेंस 65 किलोग्राम कैटेगरी में एक मेडल जीता और विनेश फोगाट जो है इन्होंने वुमेन्स 53 किलोग्राम कैटेगरी में दूसरा ब्रॉन्ज मेडल जो है ये अपने देश के नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री के नए सलाहकार कौन बने हैं? तो दोस्तों प्रधानमंत्री के नए सलाहकार जो हैं ये बन गए हैं Tarun Kapoor. Option B is the correct answer. Tarun Kapoor की आप यहाँ पर इमेज को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो आईपीएल 2022 का जो खिताब है ये जीता है गुजरात टाइटंस ने। Option D is the correct answer. इसने किसको हराया था? तो गुजरात टाइटंस ने राजस्थान रॉयल्स को हराकर आईपीएल 2022 का जो खिताब है ये अपने नाम कर लिया। और गुजरात टाइटंस जो है ये पहली बार इसने आईपीएल का हिस्सा बनी ये टीम और इसने पहली बार में ही ये जो खिताब है ये अपने नाम कर लिया। इससे पहले बता दें आईपीएल 2022 से पहले जो आईपीएल है ये 8 टीमें खेला करती थी, लेकिन 2022 में 2 नई टीमों को जोड़ा गया और इस बार का जो आईपीएल है ये 10 टीमों के साथ में खेला गया था और गुजरात टाइटंस उनमें से ही एक थी और इसने ये जो खिताब है ये अपने नाम कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन है महिला क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जो खिताब है दोस्तों ये जीता है अपने देश भारत ने। Option A is the correct answer. इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इसका जो आयोजन है ये बांग्लादेश में किया गया था। कौन सा संस्करण है? तो 8वां संस्करण था इस वर्ष। और विजेता टीम कौन सी रही है? तो अपने भारत देश की टीम जो है ये विजेता रही। और उपविजेता की अगर बात करते हैं तो अपने देश भारत ने श्रीलंका की टीम को हराकर ये खिताब अपने नाम कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच युद्धाभ्यास खंजर 2022 का 9वां संस्करण हिमाचल प्रदेश में आयोजित हुआ? तो दोस्तों युद्धाभ्यास खंजर जो है इसका इस वर्ष 9वां संस्करण था। कहां पर आयोजित हुआ? तो हिमाचल प्रदेश में इसका आयोजन किया गया। किस किस देश के बीच में? तो भारत और किर्गिस्तान देश के बीच में इसका आयोजन किया गया है। Option B is the correct answer. चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश का दूसरा नैनो खाद प्लांट कहां पर स्थापित किया गया? तो दोस्तों देश का दूसरा नैनो खाद प्लांट जो है ये स्थापित किया गया उत्तर प्रदेश प्रयागराज में। Option A is the correct answer. अब ये तो हमने बात कर ली दूसरे नैनो खाद्य प्लांट की। अब हम बात करते हैं देश के पहले नैनो खाद्य प्लांट की। ये कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो ये गुजरात के कलोल में इसको स्थापित किया गया था। और दूसरा कहाँ पर स्थापित किया गया? तो प्रयागराज उत्तर प्रदेश में इसको स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र कहाँ बनाया जाएगा? तो दोस्तों भारत का पहला वायुसेना विरासत केंद्र जो है ये बनाया गया चंडीगढ़ में। Option B is the correct answer. Next question, हाल ही में फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर को किसने लॉन्च किया? तो दोस्तों फास्टर सॉफ्टवेयर जो है इसको लॉन्च किया NB Ramana ने। Option C is the correct answer. और NB Ramana जो है आप जानते हैं ये देश के 48वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश थे और इन्होंने इस सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल संरक्षण तथा जल निकायों के पुनरुद्धार के लिए भारत का पहला अमृत सरोवर कहाँ बनकर तैयार हुआ? तो दोस्तों भारत का पहला अमृत सरोवर जो है ये बना रामपुर उत्तर प्रदेश में। बी ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार किस बेंच की सुनवाई का लाइव स्ट्रीमिंग शुरू किया? तो दोस्तों लाइव स्ट्रीमिंग जो है ये शुरू किया गया कॉन्स्टिट्यूशन बेंच यानी कि संविधान पीठ का। Option C is the correct answer. Next question, Bharat की पहली फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो दोस्तों भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय जो है ये स्थापित किया जाएगा तेलंगाना में। तेलंगाना के कहाँ पर? तो आपको याद रखना है तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद, वहां पर इस वानिकी विश्वविद्यालय को स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडियन आर्मी ने किस ग्लेशियर में स्थित दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र पर satellite based broadband internet service को एक्टिव किया है? तो ये कहाँ पर है? ये है सियाचिन ग्लेशियर में। Option B is the correct answer. Next question, सितंबर 2022 को किस राज्य ने बेटियों की सुरक्षा के लिए हमर बेटी हमर मान अभियान शुरू करने की घोषणा की? तो दोस्तों बेटियों की सुरक्षा के लिए ये जो अभियान है ये शुरू किया छत्तीसगढ़ ने। Option A is the correct answer. Next question, एशियाई महाद्वीपीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 के ओपन वर्ग में एशियाई चैंपियन कौन बना है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा R Praggnanandhaa. Option C is the correct answer. ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं और आपको याद रखना है ये भारत के 52वें ग्रैंड मास्टर भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई महाद्वीपीय शतरंज चैंपियनशिप 2022 में महिला वर्ग में एशियाई चैंपियन कौन बनी है? तो दोस्तों महिला वर्ग की यहाँ पर बात हो रही है और महिला वर्ग में जो एशियाई चैंपियनशिप है ये जीती है PV Nandya ने। Option B is the correct answer. Next question, hockey India का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष जो है ये बने हैं दिलीप तिर्की। ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ यानी FIH के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो दोस्तों आपको याद रखना है FIH के जो अध्यक्ष हैं ये बन गए हैं तैयब इकराम। आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तैयब इकराम जो है ये FIH के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने भारत के नरेंद्र बत्रा का स्थान लिया। बीच में ये जो पद है दोस्तों नरेंद्र बत्रा के बाद में सैफ अहमद के पास में रहा है कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में, लेकिन अब तैयब इकराम जो है ये FIH के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालिका पंचायत शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो दोस्तों बालिका पंचायत को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य जो है ये बन गया है Gujarat. Next question, Meta India फेसबुक और इंस्टाग्राम की मूल कंपनी जो है इसका वाइस प्रेसिडेंट किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बनाया गया है संध्या देवनाथन के लिए। Option B is the correct answer. Next question, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार स्थापित किया गया है? तो दोस्तों भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार जो है ये स्थापित किया गया सिक्किम में। Option B is the correct answer. Next question, Neeraj Chopra ने स्टॉकहोम डायमंड लीग 2022 में जेवलिन थ्रो का कितने मीटर का नया रिकॉर्ड बनाकर अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है? तो दोस्तों जो नीरज चोपड़ा है इन्होंने स्टॉकहोम डायमंड लीग में 89.94 मीटर का जेवलिन थ्रो किया और खुद का ही जो नेशनल रिकॉर्ड था इसको इन्होंने ब्रेक किया है। ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व किस राज्य में बनाया गया? तो इसको दोस्तों बनाया गया है तमिलनाडु में। Option B is the correct answer. Next question, people's biodiversity register तैयार करने वाला भारत का पहला महानगर कौन सा बना है? तो ये बना है Kolkata. Option C is the correct answer. Next question, बाल विवाह को मिटाने के लिए किस राज्य ने अलीवा पहल को लॉन्च किया है? तो दोस्तों सबसे पहले आपको याद रखना है अलीवा पहल को क्यों लॉन्च किया गया, तो बाल विवाह को मिटाने के उद्देश्य से इसे शुरू किया गया है। किसने शुरू किया है? तो ओडिशा राज्य ने इसको शुरू किया है। Option C is the correct answer. Next question, संविधान संस्कृति और राष्ट्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक है इसको लिखा गया है कलराज मिश्र के द्वारा। Option A is the correct answer. जो कलराज मिश्र है आपको याद रखना है ये राजस्थान के पहले राज्यपाल रह चुके हैं और कलराज मिश्र के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। इसका विमोचन किसने किया, लोकार्पण किसने किया? तो एम वेंकैया नायडू जो है इनके द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया था और इसको कलराज मिश्र के द्वारा लिखा गया है। ये जो पुस्तक है इसमें संविधान, संस्कृति और राष्ट्र से जुड़े मुद्दों पर समय समय पर जो लेख लिखे गए हैं इनको संग्रहित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में लॉन्च पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस के लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है फियरलेस गवर्नेंस इसके लेखक कौन है? तो ये है दोस्तों doctor Kiran Bedi. Option A is the correct answer. Next question, हाल ही में लॉन्च पुस्तक इंडियाज वुमन अनसंग हीरोज के लेखक कौन है? तो ये जो पुस्तक है इसकी लेखक है मीनाक्षी लेखी। जो मीनाक्षी लेखी है दोस्तों इन्होंने इस पुस्तक में उन 75 महिला स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में लिखा है जिनका नाम इतिहास में बहुत कम या फिर ना के बराबर लिया गया है। Next question, Ahmedabad IPL team का नया नाम क्या हो गया है? तो दोस्तों अहमदाबाद आईपीएल टीम का नया नाम हुआ है गुजरात टाइटंस। और आपको बता दें इस टीम ने ही 2022 का आईपीएल का जो खिताब है ये अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र सरकार ने रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो दोस्तों रोहतांग सुरंग जो है इसका नाम परिवर्तित किया केंद्र सरकार ने और नया नाम कर दिया है अटल सुरंग। Option C is the correct answer. ये जो सुरंग है ये कहाँ पर है? तो मनाली को लेह से जोड़ने वाली रोहतांग सुरंग है ये और इसका नाम क्या हुआ? अटल सुरंग इसका नाम कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया? तो दोस्तों कांडला बंदरगाह जो है जो कि कहाँ पर है? गुजरात में है, इसका नाम परिवर्तित कर कर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो दोस्तों व्हीलर द्वीप जो है इसका नाम परिवर्तित कर कर APJ Abdul Kalam द्वीप किया गया है। Option A is the correct answer. Next question, राष्ट्रमंडल खेलों के 22वें संस्करण 2022 का आयोजन कहां पर हुआ? तो दोस्तों आपको याद रखना है 22वां संस्करण आयोजित किया गया है राष्ट्रमंडल खेलों का 2022 में। आयोजन कहां पर हुआ? तो बर्मिंघम इंग्लैंड में इसका आयोजन किया गया है। जो बर्मिंघम है ये इंग्लैंड में है और यहाँ पर इसका आयोजन किया गया राष्ट्रमंडल खेलों के 22वें संस्करण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पहली बार किस प्रतियोगिता को शामिल किया गया? तो दोस्तों 2022 में जो राष्ट्रमंडल खेल हुए इसमें पहली बार महिला T20 cricket को शामिल किया गया। Option C is the correct answer. और आपको याद रखना है पुरुष T20 cricket को इसमें कब शामिल किया गया? तो पुरुष T20 cricket को इसमें 1998 में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे और इसमें कहा गया है राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? तो दोस्तों अपने देश भारत ने इसमें कुल 61 मेडल जीते हैं। अगर गोल्ड मेडल की हम बात करेंगे तो 22 गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल कितने जीते हैं तो 16 और ब्रॉन्ज मेडल जो है ये कुल 23 जीते हैं। इस प्रकार से कुल 61 मेडल के साथ में अपना देश जो है ये चौथे स्थान पर रहा है। Next question, Dada Saheb Phalke international film festival award 2022 में best film of the year का अवार्ड किसे दिया गया? तो दोस्तों DPIFF award 2022 में best film of the year का जो अवार्ड है ये किसे दिया गया? पुष्पा the rise movie के लिए दिया गया। Option B is the correct answer. अब ये जो फिल्म फेस्टिवल हुआ इससे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके एग्जाम में बनेंगे जहां से आपके लिए क्वेश्चन सीधे के सीधे पूछे जाएंगे। तो इसका जो आयोजन है ये मुंबई में किया गया। कब किया गया था? फरवरी 2022 में। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसे दिया गया? तो केन घोष के लिए। किस मूवी के लिए? तो state of siege temple attack movie के लिए दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार फिल्म 83 के लिए रणवीर सिंह के लिए दिया गया। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये मिमी मूवी के लिए और किसे दिया गया? तो कृति सेनन को दिया गया। जो कृति सेनन है उन्होंने मिमी मूवी में दोस्तों सेरोगेट मदर का रोल प्ले किया था। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता सहायक अभिनेता का जो पुरस्कार है ये सतीश कौशिक के लिए दिया गया फिल्म कागज के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री सहायक का पुरस्कार जो है ये लारा दत्ता के लिए वेल बॉटम मूवी के लिए दिया गया। और best film of the year का जो अवार्ड है ये पुष्पा the rise movie के लिए दिया गया और इसके डायरेक्टर कौन है? तो आपको याद रखना है ये सुकुमार है। और सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो पुरस्कार है ये शेर शाह मूवी के लिए दिया गया। 2022 के जो DPIFF award हैं उनसे इतने फैक्ट आपके एग्जाम में एज अ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इन सभी को आपके लिए बहुत अच्छे से याद रखना है। चलिए दोस्तों अब हम आपको यहाँ पर फिर से ई बुक के बारे में याद दिलाना चाहेंगे। हमारे करंट अफेयर्स की ई बुक लॉन्च हो चुकी है, इनकी जो लिंक है मैं पहले ही आपके लिए बता चुकी हूँ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। जितने लोगों ने इस ई बुक को पहले से बाय कर रखा है उनके आप कमेंट पढ़ सकते हैं।
कितने पॉजिटिव वो कमेंट करते हैं। और ये जो e- Book है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है, तो इसको आप अभी बाय कर लीजिए। दोस्तों नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस वीडियो हुज who यानी कि वर्तमान में कौन क्या से लिया गया था। क्वेश्चन में कहा गया है वर्तमान समय में राज्यसभा में विपक्ष के नेता कौन है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ में। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर न्यू स्टूडेंट हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को भी जरूर विजिट करें। और अभी आपके लिए स्क्रीन पर 3 यूजफुल वीडियोस दिख रहे होंगे, इनको भी आप देख लें। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।